तो सामने आप ये जो इंडिकेटर देख रहे हो ये आपको बताएगा कि आपको एंटर कहाँ करना है, आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, आपका टारगेट फर्स्ट क्या होना चाहिए, आपका टारगेट सेकंड क्या होना चाहिए और टारगेट थर्ड क्या होना चाहिए। और उसके बाद आपको यहाँ दिख रहे होंगे बहुत types of candles with different colours, जैसे proper green, green with red background, orange colour, purple colour और रेड कलर, ये सारे कैंडल्स आपको दिख रहे होंगे। उसके बाद आप नीचे आओगे तो यहाँ दिख रहा होगा आपको nifty algo डैशबोर्ड। इसमें आपको दिख रहा होगा करंट ट्रेंड क्या है मार्केट का और अदर डिफरेंट टाइम फ्रेम्स पे क्या है ट्रेंड मार्केट का। तो ये जो इंडिकेटर है ये कौन सा इंडिकेटर है और इसकी मदद से हम अपने ट्रेडिंग को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं और एक प्रॉपर एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट रख सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये इंडिकेटर आपको यूज कैसे करना है और इसका बेनिफिट आप कैसे उठा सकते हो अपने ट्रेडिंग जर्नी में। तो ये रहा बैंक nifty का चार्ट। तो सबसे पहले जब आप इस इंडिकेटर को ऐड करोगे तो आपको ये इंडिकेटर कुछ ऐसा दिखेगा। तो इसमें कुछ सेटिंग्स हैं जो आपको करने हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो इसमें क्या क्या सेटिंग्स हैं मैं अभी आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको इसके सेटिंग्स में आना है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा सिग्नल, शो टाइप वन सिग्नल और शो टाइप टू सिग्नल, ठीक है। शो टाइप वन सिग्नल थोड़ा स्लो है, ओके, और शो टाइप टू सिग्नल जो है वो थोड़ा फास्ट है। तो हम क्या करेंगे, हम शो टाइप टू सिग्नल को यूज करेंगे। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा शो रिवर्सल बैंड, मतलब आपको ये जो ब्लू कलर्स के दिख रहे हैं ये रिवर्सल बैंड्स हैं, मतलब कहाँ से मार्केट रिवर्स हो सकता है। मतलब यहाँ देख सकते हैं आप, ये जैसे ही यहाँ पर बाइंग हुआ, यहाँ पर ब्लू कलर्स पे आया, यहाँ से मार्केट रिवर्स किया। वैसे ही यहाँ पर जब सेलिंग आया, यहाँ ब्लू कलर्स पे आया, यहाँ से रिवर्सल आया। तो आप इसका यूज रिवर्सल में भी कर सकते हैं, ओके। यहाँ पर आप देख सकते हैं show target price and S L. तो आपको मैंने पहले बताया है कि आपको एटीआर के हिसाब से स्टॉप लॉस कैसे लगाना चाहिए। तो उसमें क्या है, मैं प्लस और माइनस करता था, आपको यहाँ पर वो करने की जरूरत नहीं है। इसमें आप ऑटोमेटिक अगर वन एटीआर लेंथ लगाओगे तो आपको ऑटोमेटिक ये स्टॉप लॉस बना करके दे देगा कहाँ आपको स्टॉप लॉस लगाना चाहिए, ठीक है। अगर आप इसका लेंथ बढ़ाते हो तो उसके हिसाब से आपका स्टॉप लॉस भी बढ़ते जाएगा। बट हम लोग क्या है, स्टॉप लॉस वन एटीआर के हिसाब से ही लगाते थे, तो यहाँ पर हम वन रहने देंगे। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ स्टॉप लॉस एटीआर मल्टीप्लायर, इसमें भी आपको टू रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा टेक प्रॉफिट। अगर आप स्कैल्पिंग करते हो, मतलब आपको चाहिए कि आपको 20 से 30 पॉइंट, 40 पॉइंट, 50 पॉइंट लेकर के निकलना है, तो आप क्या कर सकते हो, इसको 0.3, 0.4 कर सकते हो, ठीक है। टेक प्रॉफिट टू आप इसको 0.5 कर सकते हो, टेक प्रॉफिट थ्री आप वन कर सकते हो। बट अगर आपको बैंक nifty में 100 पॉइंट्स, 150 पॉइंट्स ऐसे लेने हैं तो आप इसको इंक्रीज भी कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा शो मूविंग एवरेज, ठीक है। इसमें आप तीन तरह के मूविंग एवरेज लगा सकते हो। यहाँ पर मूविंग एवरेज टाइप वन है ईएमए, ठीक है, 50 ईएमए है। आपको यहाँ पर एसएमए दिखेगा 100 और यहाँ पे थर्ड है एसएमए 200। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस, तो यहाँ पर आपको प्रॉपर सपोर्ट और रेसिस्टेंस बना करके भी यहाँ पर दे देगा ये। फिर आपको यहाँ दिख रहा होगा ट्रेंड चैनल। ट्रेंड चैनल क्या है, मैं सब क्लोज कर देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि ट्रेंड चैनल क्या है। ट्रेंड चैनल का मतलब होता है कि मार्केट इसी चैनल में चल रहा है अभी, ठीक है, आगे भी इसी चैनल में चल सकता है। अगर चैनल चेंज होना है तो वापस नीचे की ओर आ सकता है चैनल, या ऊपर की ओर जा सकता है। तो इसके हिसाब से हम ट्रेंड चैनल का भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ पे शो ट्रेंड क्लाउड, इसको आपको ऑन रहने देना है, ओके। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ पे शो डैशबोर्ड, ये आपको ऑन रहने देना है ताकि आपको पता रहे कि करंट ट्रेंड मार्केट का क्या चल रहा है। उसके बाद आपको दिख रहा होगा ट्रेंड कैंडल्स, यहाँ पर इसको ऑन रहने देना है ताकि आपको पता रहे कौन से कैंडल्स हैं जो ट्रेंडिंग कैंडल्स हैं और कौन से कैंडल्स हैं जो आपके साइडवेज कैंडल्स हैं। ये मैं आपको आगे बताऊंगा कि साइडवेज कैंडल्स कौन कौन से हैं और ट्रेंडिंग कैंडल्स कौन कौन से हैं, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहा होगा शो कंसोलिडेशन जोन्स, कौन से जोन्स हैं जो कंसोलिडेशन जोन्स हैं, ये भी आपको यहाँ से पता लगेगा। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा एडवांस एस ए आर, ये जो आपको डॉटेड लाइन दिख रहा है ये क्या है, ये एडवांस एस ए आर है, ठीक है। इसको भी आपको ऑन रहने देना अगर आप इसको यूज करना चाहते हो तो। अगर हम इस सब का यूज करेंगे तो हमें इस इंडिकेटर में इतने सारी चीज़ें मिलेंगे, तो हम इन सारी चीज़ों का तो यूज नहीं कर सकते हैं। अगर सारी चीज़ों का यूज करेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से strategy बना सकते हो, बट मैंने जो strategy बनाया है उसके हिसाब से मैं बताता हूँ आपको कि आपको क्या-क्या सेटिंग्स रखने हैं। तो यहाँ पे आपको सेटिंग्स ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपको टिक लगाना है शो टाइप टू सिग्नल पे, ठीक है। शो टाइप वन सिग्नल पे आपको टिक नहीं लगाना है। उसके बाद आपको रिवर्सल बैंड को ऑफ कर देना है, ठीक है। ये मैं अपनी strategy बता रहा हूँ जिसके हेल्प से आप ट्रेड कर सकते हो। यहाँ पर आप खुद से भी strategy बना सकते हो और उसको टेस्ट कर सकते हो, ओके। यहाँ पर शो टारगेट प्राइस और एसएल हम रहने देंगे और सेम रहने देंगे, ओके। यहाँ पर मूविंग एवरेजेज को मैं क्लोज कर दूंगा अभी के लिए। उसके बाद सपोर्ट रेसिस्टेंस को भी क्लोज कर दूंगा, ट्रेंड चैनल को भी क्लोज कर दूंगा, ओके। उसके बाद मैं नीचे आऊँगा, बाकी सब ऑन रहने दूंगा, यहाँ एस ए आर जो है उसको ऑफ कर दूंगा। तो ये मेरा जो इंडिकेटर है वो सेट हो चुका है। अगर आपको सेटिंग समझ में नहीं आई होगी तो आप क्या कर सकते हो, एक बार पीछे जा कर के देख सकते हो फिर से। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा अब कि ये जो कैंडल्स के कलर्स हैं ये क्या इंडिकेट कर रहा है। सबसे पहले ये जो प्रॉपर ग्रीन कैंडल है यही आपका एंट्री कैंडल होगा अगर आप बाइंग साइड जा रहे हो तो। प्रॉपर ग्रीन होना चाहिए इस टाइप का, ठीक है। उसके बाद आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक green candle with red background, इसका मतलब क्या है, ये एक रिवर्सल का इंडिकेशन देता है, ठीक है। मतलब यहाँ पर अगर ये कैंडल बनता है तो रिवर्सल होने के चांसेस हो जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ दिख रहा होगा ऑरेंज कैंडल और पर्पल कैंडल, ये दोनों कैंडल्स होते हैं साइडवेज मार्केट के कैंडल्स, ठीक है। अगर मार्केट साइडवेज होने वाला है मतलब कंसोलिडेट करने वाला है तो ये कैंडल्स बनेंगे, और ये कैंडल्स जितने बनेंगे मार्केट उतना ही साइडवेज होगा। साइडवेज में किसको बेनिफिट होता है, ऑप्शन सेलर्स को होता है, ऑप्शन बायर्स को कभी नहीं होता है, ठीक है। तो इसका यूज आप कर सकते हो ऑप्शन सेलिंग के लिए, और नहीं तो आप यूज कर सकते हो मार्केट को अवॉइड करने के लिए। अगर आप सेलिंग साइड आते हो तो आपको सेलिंग साइड कब जाना है, जब ये इस टाइप का कैंडल बने। आप ऑरेंज कलर में नहीं जा सकते, ये पर्पल कलर में नहीं जा सकते, और आप इस टाइप के कैंडल्स में भी नहीं जा सकते जिसका बॉडी रेड और ऑरेंज हो। तो आपका जो बॉडी है वो प्रॉपर रेड होना चाहिए अगर आप सेलिंग साइड जा रहे हो तो। इन कैंडल्स को याद रखना है अगर आप बाइंग और सेलिंग के लिए जा रहे हो तो, ठीक है। ये कैंडल्स मैंने बता दिए हैं। अब मैं बताता हूँ आपको कि आपको बाय और सेल इन इंडिकेटर्स की मदद से कैसे करनी है। तो ये जो इंडिकेटर है ये आप वन मिनट पे भी यूज कर सकते हो, थ्री मिनट्स पे भी कर सकते हो, फाइव मिनट्स पे भी कर सकते हो, फिफ्टीन मिनट्स पे भी कर सकते हो, कोई भी टाइम फ्रेम पे कर सकते हो जो आपको बढ़िया लगे। ओके, तो अब मैं बताता हूँ कि आपको कौन कौन से रूल्स फॉलो करने हैं बाइंग और सेलिंग के लिए। तो सबसे पहले मैं एग्जांपल लेता हूँ सेलिंग साइड का, ठीक है। यहाँ पर आपको सेलिंग साइड दिख रहा होगा, इसी का एग्जाम्पल लेते हैं हम। तो सबसे पहला जो रूल है वो है कि जो ट्रेंड रिबन आपको दिख रहा है ये रेड कलर का होना चाहिए अगर आप सेलिंग साइड जा रहे हो तो, और सेकंड ये डाउनवर्ड होना चाहिए, ये इस टाइप का साइडवेज नहीं होना चाहिए और ना ही ये इस टाइप का ग्रीन होना चाहिए, ये प्रॉपर रेड होना चाहिए और डाउनवर्ड होना चाहिए। सेकंड रूल क्या है कि आपका ये कैंडल इस टाइप का बनना चाहिए, रेड कैंडल, ठीक है। आप पर्पल कलर में नहीं जा सकते हो, आप ऑरेंज कलर में नहीं जा सकते हो, आपका प्रॉपर रेड कैंडल में ही जा सकते हो आप। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ आपको पीछे, जैसे आप सेलिंग के लिए गए और यहाँ पर एक ऑरेंज कैंडल बना दिए, आप यहाँ पर सेलिंग के लिए नहीं जा सकते हो। तो आप कब जा सकते हो सेलिंग के लिए? अगर ऐसा कुछ सिनेरियो बनता है तो आप नेक्स्ट कैंडल पे जा सकते हो, मतलब अगर नेक्स्ट कैंडल मेरा रेड बनेगा तो आप ऑरेंज कलर को अवॉइड करके आप नेक्स्ट रेड कैंडल पे जाओगे। तो ये दो रूल्स होगा। उसके बाद जो थर्ड रूल है वो है कि यहाँ पर आपको Nifty Algo डैशबोर्ड दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर करंट ट्रेंड जो है वो बियरिश होना चाहिए और जो बाकी टाइम फ्रेम है उसमें से कोई चार टाइम फ्रेम आपके बियरिश होने चाहिए। अगर इसमें से ज्यादा टाइम फ्रेम अगर बुलिश है तो आप यहाँ पे सेलिंग के लिए नहीं जा सकते हो, आपका रूल्स फॉलो नहीं होता है, ठीक है। तो ये तीन रूल्स हो गए सेलिंग के लिए जो आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आपको ऑटोमेटिक यहाँ पे स्टॉप लॉस मिल जाएगा, आपका एंट्री पॉइंट मिल जाएगा, आपका टारगेट वन, टू और थ्री मिल जाएगा आपने जैसे सेट किया होगा, ठीक है। तो आप ऐसे इसमें सेलिंग कर सकते हो। अगर आपको इसमें कुछ और कंफर्मेशन के लिए चाहिए तो आप इसमें ऑटोमेटिक एस ए आर, सार भी लगा सकते हो या फिर कोई और भी इंडिकेटर लगा सकते हो जो मैंने बताया है वहाँ पे। तो अब मैं बाइंग साइड के रूल्स बताता हूँ कि आपको बाइंग साइड कैसे जाना है। तो यहाँ पर हम इसी का एग्जाम्पल लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हम, यहाँ पे जो हमारा पहला रूल है वो है कि ट्रेंड रिबन जो है वो आपका बुलिश होना चाहिए, ग्रीन कलर का होना चाहिए और अपसाइड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर डाउन साइड हम ले रहे थे सेलिंग में, बुलिश में आपका अपसाइड होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। सेकंड रूल है कि ये जो है ये प्रॉपर ग्रीन कैंडल बनना चाहिए और बाई सिग्नल देना चाहिए यहाँ पर। इसका मतलब क्या है कि अगर यहाँ पर बाइंग में ऑरेंज कैंडल बनता है, जैसे हम एग्जांपल लेते हैं यहाँ का, देखिए यहाँ पर क्या है, एक बाइंग सिग्नल दिया है बट यहाँ पर ऑरेंज कलर का कैंडल है, तो यहाँ पर हम बाइंग साइड नहीं जा सकते। कब बाइंग साइड जा सकते हैं? जब नेक्स्ट ग्रीन कैंडल बनाएगा तब यहाँ पे बाइंग साइड जा सकते हैं, और जब तक ग्रीन कैंडल नहीं बनाएगा नेक्स्ट तब तक हम इसको इग्नोर करके चलेंगे। उसके बाद जो थर्ड रूल है वो है कि यहाँ पे Nifty Algo डैशबोर्ड है, उसमें आपको करंट ट्रेंड जो है वो बुलिश दिखाना चाहिए और जो बाकी टाइम फ्रेम है उसमें आपको कोई चार टाइम फ्रेम में बुलिश शो करना चाहिए। तो आप ऐसे बाइंग साइड जा सकते हो अगर आप इस indicator strategy को फॉलो करते हो तो। तो मैंने पहले ही आपको बताया है कि इसमें आप बहुत सारे strategy यूज कर सकते हो, खुद का strategy भी बना सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत सारे इंडिकेटर्स आपको मिलते हैं। बट ये strategy मुझे सबसे बढ़िया लगी तो मैं बाइंग और सेलिंग के लिए ये strategy यूज करूंगा। ओके, तो आपको मैं बता दूं कि ये जो इंडिकेटर है ये एक प्रीमियम इंडिकेटर है। तो आपको अगर इसको यूज करना है तो आपको सबसे पहले इसको परचेज करना पड़ेगा, और वो परचेज आपको कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा आगे। तो अगर आपको ये इंडिकेटर यूज करना है तो आपको trading व्यू का प्रीमियम प्लान में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसके बेसिक प्लान में रह सकते हो। तो अगर आप इस इंडिकेटर को यूज करना चाहते हो तो आपको ये इंडिकेटर बाय करना पड़ेगा। उसके लिए क्या है, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जा करके आप बाय कर सकते हो। तो वहां पे मैंने एक Coupon Code भी डाला है TTT50। अगर आप ये Coupon Code यूज करोगे तो आपको 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अब मैं बताता हूँ कि आप ये इंडिकेटर बाय कैसे कर सकते हो। तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जैसे ही क्लिक करोगे एक नया वेबसाइट खुल जाएगा। ये है nifty algo का वेबसाइट। यहाँ पर आपको क्या करना है, रजिस्टर कर लेना है सबसे पहले आपको, अगर आपको इसका यूज करना है तो। जैसे ही रजिस्टर पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपका आ जाएगा choose your Nifty algo plan, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो nifty algo का है मंथली 999 का है, क्वार्टरली जो है वो 1599 का है, वो ईयरली जो है वो 199 का है और लाइफ टाइम जो है वो 599 का है। अगर मैं इसको बाय करना चाहता हूँ लाइफ टाइम को, ठीक है, तो यहाँ पर क्या कर सकते हो आप, गेट स्टार्ट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे वन दिख रहा होगा, ये है वन क्वांटिटी, ठीक है। आप इसको बाय पे क्लिक करोगे, ठीक है, उसके बाद एक नया टैब खुल जाएगा। यहाँ पे आपको माय अकाउंट दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, उसके बाद आपको रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने के बाद आपका ये चेकआउट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको पूछेगा हैव अ Coupon Code. यहाँ पर आप जैसे ही TTT50 लिखोगे यहाँ पर आपका आ जाएगा TTT50, ठीक है। यहाँ 5999 जो लग रहा है आपका, वो आपका 2999 लगेगा, मतलब आपको यहाँ पे 50% डिस्काउंट मिल चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना बिलिंग डिटेल्स डालना है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम ये सब डालना है, ठीक है, कहाँ पे रहते हो ये सब डालना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दिख रहा होगा आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन में ऑर्डर नोट्स। यहाँ पर क्या करना है, आपको अपना trading व्यू का अकाउंट यूजर नेम डालना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको करना है I have read and agree the website terms and conditions. उसके बाद आपको प्लेस ऑर्डर कर देना है, उसके बाद आपको पेमेंट कर देना है। उसके बाद जैसे ही आपका पेमेंट हो जाएगा आपको 30 से 35 मिनट में ये इंडिकेटर प्रोवाइड हो जाएगा। बट ये याद रखना कि आपको trading व्यू का जो यूजर नेम है वो सही तरीके से डालना है। और उसके बाद अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो आप क्या कर सकते हो, इनके ईमेल आईडी पे मेल कर सकते हो या फिर इनका फ़ोन नंबर भी है उस पर आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो इनको, ठीक है। तो आप समझ गए हो कि इस इंडिकेटर को आपको बाय कैसे करना है और आपको ये इंडिकेटर यूज कैसे करना है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। Thank you so much guys.